हेलो दोस्तों, अगर आप एक यूट्यूबर हैं तो आप Technical dost को ज़रूर जानते होंगे। वो कितना अच्छा कंटेंट बनाते हैं, मैं उसका बहुत ही बड़ा फ़ैन हूँ। उन्होंने बहुत सारे ऐसे thumbnail बनाए हैं जिनसे उनके वीडियोस बहुत ही अच्छे प्रोग्रेस किए हैं, बहुत ही ज़्यादा व्यूज़ आए हैं उनके सिर्फ thumbnail की वजह से। वो इतना अच्छा thumbnail बनाते हैं। तो आप उस तरह के thumbnail कैसे बना सकते हो, या आपने मेरे भी thumbnail देखे होंगे, मैं उस तरह का ही thumbnail बनाता हूँ। तो आप इस तरह के thumbnail कैसे बना सकते हो, यह मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा। इस वीडियो को आप पूरा का पूरा देखें, आधे में इस वीडियो को skip ना करें। और ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सब्सक्राइब का बटन आपको नीचे दिख रहा होगा, उसमें प्रेस करना है आपको और मेरा चैनल सब्सक्राइब करना है। तो आप मेरे इस वीडियो के साथ बने रहे। इस, इसे जो है आपको इस thumbnail को बनाने के लिए जो है आपको सिर्फ दो एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी। दो एप्लीकेशन बहुत ही कम एमबी का एप्लीकेशन है और दोनों के दोनों प्ले स्टोर में मौजूद है। ये दोनों एप्लीकेशन आपको स्टोर करना है और फिर उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप इस तरह के अच्छे अच्छे thumbnail बनाकर अपने वीडियो को वीडियो को प्रोग्रेस कर सकते हो, वीडियोस में अच्छे अच्छे व्यूज़ ला सकते हो। क्योंकि thumbnail जो है वीडियोस व्यूज़ के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। तो thumbnail पर आपको बहुत ही अच्छे से ध्यान देना है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको एक प्ले स्टोर खोलना है और उस प्ले स्टोर में सर्च करना है इरेजर। जी हाँ दोस्तों, E R A S E R, eraser जैसे ही आप सर्च करोगे तो आपको इस तरह के सबसे पहला जो Background eraser है इसे आपको इंस्टॉल कर लेना है। ये सिर्फ टू पॉइंट फोर एम बी का एप्लीकेशन है। ये मैंने अपने पहले से अपडेट कर रखा है तो मुझे इसे अपडेट करने का कोई ज़रूरत नहीं है। तो मैं इसे अब खोल लेता हूँ इरेजर। ये देखिए मैं इसे खोल लेता हूँ। फिर उसके बाद हमें लोड ए फोटो पर क्लिक करना है और फिर उसके बाद ये सब आपको कोई सा भी फ़ोटो सेलेक्ट करना है जिसका आपको thumbnail बनाना है। जैसे कि मैं इस फोटो को सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। इसे आपको जो है इस तरह से एडजस्ट करना है कि बाकी के बैकग्राउंड वाले जो है छिप जाए, ठीक है। इस तरह से आपको सेलेक्ट कर लेना है मिनिमम साइज, ओके। फिर उसके बाद इसको आपको ऑटो पर क्लिक करना है और इस तरह से ये साइड वाले पे जो है क्लिक करके इसे हटा देना है। ये अगर ना हो तो इसे बैक कर लेना है थोड़ा सा, इस तरह से आपको साइड कर लेना है, इसे ऑटो क्लिक कर इसे हटा लेना है, ओके। अगर ये ऐसा ना हो तो मैनुअल में आकर भी आप ऐसे कर सकते हो। ये मैनुअल है, इस तरीके से भी आप इसे हटा सकते हो, ओके। या आप ऑटो करके भी इस तरह से इसे हटा सकते हो। तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। थोड़ा सा देखकर आप अगर इस वीडियो को अगर आप skip कर दोगे तो फिर आप समझ में आपको कुछ नहीं आएगा, ठीक है। तो आपको पहले इस तरह से आपको इस इसे इरेज कर देना है, ओके।
अगर गलत हो जाए फिर अगर छोटे-छोटे पार्ट्स को आपको मैनुअल, मैनुअल करके जो है आपको इरेज करना है। इस तरह से मैनुअल कर आप इरेज कर सकते हो। आपको इसमें जो है अच्छे से टाइम देना है, ठीक है। ये मैं आपको दिखा रहा हूँ इसलिए मैं थोड़ा जल्दबाजी में कर रहा हूँ, लेकिन आपको thumbnail बनाने में बहुत ही सावधानी बरतना है, ठीक है, क्योंकि thumbnail से ही आपके वीडियोस में व्यूज़ आएंगे। इस तरह से जो है आपको ये साइड बैकग्राउंड जो है क्लियर हो गया है। इस तरह से क्लियर कर देना है आपको, ओके। फिर उसके बाद ये राइट कॉर्नर पर देख रहे होंगे डन, डन पे क्लिक करना है, ऐसे 5 नंबर पर डाल देना है। ये अच्छे से क्रॉप हो गया। अब इसे आपको सेव कर लेना है, ये फिनिश। ओके दोस्तों, ये आपके ये क्रॉप किया हुआ जो है ये सेव हो चुका है। तो दोस्तों आपको दूसरे एप्लीकेशन के लिए पिक्स, Picarts है, ये दूसरा एप्लीकेशन प्ले स्टोर खोलना है और आपको सर्च मारना है P I C S A R T. ये सबसे ऊपर आ गया है, इसे आपको आ, लोड कर लेना है, ठीक है। मैंने पहले से लोड कर रखा है तो मुझे इसे डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है। Picarts को आपको इस तरह से ओपन करना है, ओके। जैसे ही ये ओपन हो जाए फिर उसके बाद आपको ये प्लस पर क्लिक करना है और ये एडिट पर क्लिक करना है, ओके। ये बैकग्राउंड आपको दिख रहा होगा, इस बैकग्राउंड पे आपको क्लिक करना है और आपको जिस तरह का बैकग्राउंड चाहिए उस तरह का आप ले सकते हो। जैसे कि मैं अगर येलो ले लेता हूँ तो येलो बैकग्राउंड, येलो ऐसे मैंने क्लिक कर लिया। अब इसे जो है लैंडस्केप मोड में आपको कन्वर्ट कर लेना है अपने मोबाइल को और टूल्स पे क्लिक करना है और ये क्रॉप, क्रॉप में आपको sixteen point six, sixteen ratio nine पर आपको क्लिक करना है, ओके, क्योंकि सिक्सटीन रेशियो नाइन ही जो है सपोर्ट करता है यूट्यूब thumbnail, तो आपको 16.9 ही करना है, ओके। और इस तरह से जो है आपको अब इसमें ऐड कर देना है अपने फ़ोटो को जो आपने एडिट कर रखा, एडिट कर रहा था, ओके। इस तरह से ऐड फोटो करना है। ये देखिए मैंने इस वाले को अभी एडिट किया था, इस वाले को मैं ऐड कर देता हूँ। देखिए इस तरह से इसे आप छोटा बड़ा कुछ भी कर सकते हो। अगर आपको इधर करना है आप इधर भी कर सकते हो इस चीज़ को, ओके। इस तरह से ये देखिए मैंने ऐड कर रख दिया है। अब फिर इसके बाद अब लिखने का प्रोसेस होता है, इसमें आप जो लिखना चाहो उस चीज़ को लिख सकते हो। ये देखो ये टेक्स्ट पर क्लिक करना है आपको और उसके बाद आप जैसे कि मैं आपको लिख के दिखाता हूँ thumbnail, okay, T H U M B N A I L, okay, thumbnail next करना है आपको। फिर उसके बाद ये राइट क्लिक क्लिक करना है और उसके बाद अब देखिए, अब इस पर अगर आप कलर करना चाहो तो किसी भी कलर का ले सकते हो। जैसे मैंने रेड कलर ले लिया और इसमें अच्छा सा इफेक्ट देने के लिए आप इस ये स्ट्रोक पर क्लिक करना है, इस तरह का जो है आपका आ जाएगा स्ट्रोक। ये, ये लेटर के चारों तरफ जो है ब्लैक लाइन आ गया है और इस लाइन को भी आप कलर चेंज कर सकते हो। अगर आपको ये करना है इस तरह से कर सकते हो, इस तरह का कर सकते हो, जो भी कलर आपको करना है उस तरह का कलर कर सकते हो। ये ब्लैक अच्छा लग रहा था तो ये मैंने ब्लैक कर दिया, ओके। और मैंने लिख दिया ये thumbnail, ओके। इस तरह से जो है आप इससे और जो भी लिखना चाहो आप लिख कर ऐड कर सकते हो। ओके दोस्तों, अगर आप, आप कमेंट कर बताओ कि यह वीडियो आपके लिए कितना यूज़फुल रहा या और मैं इसमें क्या सुधार कर सकता हूँ। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो आप मेरे इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब तो ज़रूर ही करें क्योंकि सब्सक्राइबर की मुझे बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है। आज के लिए इतना ही।